अब आपके दिमाग में आ रहा होगा generative ai पढ़ लिया यार, ये काम कैसे करती है। अगर आप मेरी तरह के क्यूरियस बंदे हैं तो आपको सोचने पे मजबूर होना चाहिए कि यार generative ai अब मैंने भी बनानी है, ठीक है। I know you can do these kind of things, लेकिन उससे पहले पहले देख तो लेना कैसे काम करती है। That brings to our next lecture which is called how does generative AI work. कैसे काम करती है भाई ये। चलें आपको सिर्फ दो स्लाइड्स के अंदर मैं बता देता हूँ। वो स्लाइड्स ये हैं जनाबे वाला कि generative AI actually starts with the prompt. आप एक प्रॉम्प्ट लिखते हैं और वो प्रॉम्प्ट क्या होता है, ये generative AI starts with the prompt, इस वजह से मैंने यहाँ पे लिखा है that could be in the form of text. आप अपने टेक्स्ट की जुबान के अंदर प्रॉम्प्ट लिखते हैं और पूछते हैं generative ai से कि ये करो, वो कर देती है। या आप इमेज देते हैं और कहते हैं इसको रीड करो, वो रीड कर देती है। या आप एक वीडियो उठा के देते हैं और कहते हैं इसको ट्रांसक्राइब करो, अब वो कर देती है। या आप एक डिज़ाइन देते हैं और उसको कहते हैं कि इस पर पूरे की पूरी मुझे ऐप बना दो, वो बना देती है। या आप म्यूज़िकल नोट्स देते हैं और आप कहते हैं कि इस पर पूरे के पूरा म्यूज़िक मुझे डिज़ाइन कर दो, वो कर देती है। या आप कोई भी डेटा देते हैं, डेटा कुड बी एनीथिंग। याद करते हैं पहले पहले लेक्चर जो मैंने आपको दिए थे इस कोर्स के अंदर कि डेटा इज़ इन एवरीथिंग, कुछ भी आप सोचें वहाँ पे डेटा एसोसिएटेड होगा। वो एसोसिएशन बिटवीन डेटा, आप जब डेटा प्रोवाइड करें generative ai को, वो किसी भी फॉर्म में करें, टेक्स्ट की फॉर्म में करें, इमेजेस की फॉर्म में करें, आप ऑडियो के नोट्स की फॉर्म में करें, आप कोड की फॉर्म में करें, whatever you want to provide, at the end generative AI उसे अंडरस्टैंड करती है। अंडरस्टैंड करने के बाद जो आप पूछ रहे हैं उसका आंसर भी आपको देगी एंड एट द एंड उसको आपको न्यू चीज़ें भी बना के देगी। अब इसको आगे लेके चलते हैं हम। Various AI algorithms then return new content in the response to the prompt. ठीक है, वो जो न्यू कंटेंट आपको मिलता है in response to the prompt, that is the most important thing in generative AI. अब this content can include essays, solutions to the problems और realistic fakes created from pictures और ऑडियो ऑफ ए पर्सन। हाँ जी, ये जिन लोगों की ऑडियो लीक्स होती हैं या व्हाट्सएप के मैसेजेस लीक होते हैं या वीडियोस लीक होती हैं, बिलीव मी फ्यूचर के अंदर डीप फेक को यूज़ करके कुछ भी किया जा सकता है और generative ai का बेसिकली यूज़ इस पे हो रहा है। अब ज़ाहिर बात है ये तो हो गया एक नेगेटिव सेंस के अंदर। इसको पॉजिटिव सेंस क्या होगा, अगर आपको generative ai का वर्क फ्लो पता चल जाए देन यू कैन अंडरस्टैंड कि किस तरीके से चेंज हुई होगी या कौन-कौन से एथिक्स हैं। इसी वजह से हम लोगों की जब हम generative ai पढ़ा रहे होते हैं, हमारी ट्रेनिंग ऐसी होती है कि आपने एथिक्स भी पढ़ाने हैं ताकि लोगों को पता चले कि भाई इसका सही रूल क्या है और पॉलिसीज़ क्या कहती हैं और दुनिया किस साइड पे चल रही है। Believe me there are no policies out there right now, बन रही हैं, आहिस्ता आहिस्ता इंप्लीमेंट भी हो रही हैं, लेकिन ai के कंटेंट के ऊपर अभी भी लोग बैठ रहे हैं कि कितनी ai जो है वो generative ai अलाउ करनी चाहिए, कितनी नहीं। अभी हम देखते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें इसमें इंक्लूड हैं। सबसे पहली चीज़ जनाबे वाला <clears throat> रिसेंट प्रोग्रेस जो है ना generative ai के ऊपर, उसमें जो मेन हमारे पास कंटेंट आता है वो आता है जनाब गूगल का BERT model, Google's bidirectional encoder representations from transformers. अब ये बाई डायरेक्शनल क्यों है? ये गूगल का मॉडल है और गूगल के पास इस वक्त मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा डेटा पड़ा हुआ है, क्योंकि जितनी आप सर्चेज करते हैं, जितनी आप आईडीज़ वगैरह बनाते हैं, शेयर करते हैं, यूट्यूब उनके पास है, गूगल उनके पास है, and then they have many other things, ठीक है। और उनके मॉडल्स इतने हैवी हैं, उनके अपने क्लाउड कंप्यूटर्स पड़े हुए हैं, उनके पास रिसोर्सेज इनफ हैं, they can train the best model out there. Still open AI का उन्होंने जवाब सही तरीके से नहीं दिया था जब बार्ड आया था, but they have the first model called BERT which is bidirectional encoder representations from transformers. तो ट्रांसफॉर्मर्स के थ्रू बाई डायरेक्शनल इनकोडिंग जब होती है इसको बर्ट बोला जाता है, और ये मॉडल बहुत छाया हुआ था, अभी भी लोग यूज़ करते हैं, इसके डिफरेंट वर्जन जो हैं। फिर ओपन AI का चैट जीपीटी, इसके अंदर भी आपको पता है कि डिफरेंट चीज़ें जो है वो यूज़ होती हैं। फिर गूगल का अल्फा फोल्ड, ये ना सिर्फ आपको बेसिकली इनकोड लैंग्वेज को करके देते हैं बल्कि इमेजेस भी देते हैं, प्रोटीन्स भी, and then they can profound, uh, give you a lot of things. अब इसमें एथिक्स कहाँ पे आ गए? आप चैट जीपीटी से कोई ऐसा सवाल पूछेंगे जो नेगेटिव कॉनोटेशन रखता है या कुछ ऐसा है जो किसी को नुकसानदेह साबित होता है, वो उसका जवाब ही नहीं देगा। बार्ड से पूछेंगे वो भी जवाब नहीं देगा। ये जो मॉडल्स हैं इनकी बैकबोन के अंदर बेसिकली वो ऑटो इनकोडर और इनकोडर्स ही चल रहे होते हैं, वी ए ईज या डिफरेंट किस्म के अदर मॉडल्स ही चल रहे होते हैं। इनका सिर्फ डेटा ज़्यादा है, काम वही है Deep Learning वाला, लेकिन इनके पास डेटा इतना ज़्यादा है, इतना ज़्यादा डेटा। वो बचपन में कहते होते थे ना, अ, बड़े लोग कहते होते थे कि आप मेरे से कितना प्यार करते हो, बच्चे फिर आगे से कहते हैं इतना सा, तो वो फिर आगे से कहते थे मेरे पास तो इतना ज़्यादा। तो मैं यही कहूँगा कि इतना ज़्यादा डेटा है इनके पास। अब जितना ज़्यादा इनके पास डेटा है उतना ज़्यादा इनका मॉडल अच्छा है। आप भी अपनी दो सफ़ों वाली कॉपी के ऊपर कुछ भी लिख के उस पर मॉडल ट्रेन कर सकते हैं, लेकिन वो डिफरेंट होगा as compare to the trillion parameters और trillion books, uh, trillion pages of books जहाँ पे मॉडल ट्रेन हुआ है। काम वही, डेटा ज़्यादा है, मॉडल भी वैसे ही है, लेकिन उनके पास रिसोर्सेज भी ज़्यादा हैं, डिफरेंट Deep Learning की लेयर्स लगी हुई हैं, पीछे सारी Deep Learning ही है, इनकोडर्स ऑटो इनकोडर्स ही यूज़ हो रहे हैं, इनकोडिंग कर रहे हैं फिर डिकोडिंग कर रहे हैं, सारा वही काम है जो मैंने टाइम सीरीज एनएलपी के अंदर आपको पढ़ाया था, ठीक है, और वही सारे के सारे मेथड्स चल रहे हैं। अगर आपको कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क का पता है तो उसी के थ्रू generative ai क्या करती है, उस कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क के मैट्रिसेस से इन्फॉर्मेशन लेके नई जनरेशन कर रही है, यानी कि फीचर्स को एक्सट्रैक्ट करती है, उसकी बेस पे नई इमेजेस बन रही होती हैं। और ये सारा का सारा काम बेसिकली ज़्यादा डेटा के बेस पे हो रहा है। जैसा कि पाकिस्तान में किसी ने कहा, खूब कहा है कि जब ज़्यादा बारिश होती है ज़्यादा पानी आता है, कम बारिश होती है तो कम पानी आता है। ज़्यादा डेटा होता है तो ज़्यादा अच्छा मॉडल होता है, कम डेटा होता है तो कम अच्छा मॉडल होता है। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप किस मॉडल को ज़्यादा प्रेफर करते हैं। I would suggest कि always use a model pre trained जो अच्छे डेटा पे हुआ हो, and then you can utilize the power of those pre training into your task. इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ, चैट जीपीटी की ए पी आईज और डिफरेंट कॉन्सेप्ट जो हम इंशाल्लाह आने वाले दिनों में पढ़ने वाले हैं, आप मॉडल वो वाला उठाएं जो दुनिया में इस वक्त आला किस्म का चल रहा है, सस्ता है, उनका मॉडल उठा के अपनी ऐप के अंदर उसको यूज़ करें, यानी कि प्री ट्रेंड मॉडल को यूज़ करें, and then you can do whatever you want to do. अपना क्यों ट्रेन करना आपने न्यू मॉडल? मिसाल के तौर पे आप कहते हैं कि नहीं मैंने अपना मॉडल ट्रेन करना है जो जीपीटी से अच्छा हो, you can do it but you need a lot of resources to do that. नहीं है रिसोर्सेज, जीपीटी का मॉडल लें, उससे आगे का सोचें, अब आगे क्या करना है, ऐप्स बनानी है, सॉफ्टवेयर बनाने हैं, चैट बोर्ड बनाना है, कन्वर्सेशनल AI के लिए मैंने कुछ करना है, you can do that from there, ठीक है। लेकिन उससे पहले please learn about generative AI। समझ तो गए हैं ना, ये अंगूठे का बटन आ रहा होगा जो ऊपर को है, प्लीज़ इसे प्रेस कर दें, and see you in the next lecture.